हेलो फैमिली, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। bitcoin यहाँ टिकने की कोशिश कर रहा है तो आप भी थोड़ी सी कोशिश कीजिए कि जहाँ इतना आपने एक साल का वनवास काट लिया है, अगर दो चार छः महीने टिक सकें तो यहाँ पे उम्मीद आपकी जारी रहेगी। इस बारे में और बात करेंगे जो चीज़ निकल के आ रही है और जो डाटा निकल के आ रहा है। लेकिन यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट बात है जिसके ऊपर मैं बात करना चाहता हूँ आज। आपने अभी तक सुना था कि Exchanges डिफ़ॉल्ट कर रहे हैं, दिवालिया हो रहे हैं। अब यहाँ पर cryptocurrency mining फर्म भी दिवालिया हो रही हैं। उस बारे में आपको इस video के अंदर बताएंगे और उसका इम्पैक्ट क्या पड़ सकता है या क्या पड़ रहा है उस बारे में भी हम बात करेंगे। और साथ के साथ में India के अंदर हमारे RBI के जो Governor है उनकी एक स्टेटमेंट आई है, बैन कर दो cryptocurrency को। कुछ नया नहीं है, लेकिन हाँ बताएंगे आपको। और उनकी शायद स्टेटमेंट से कोई ज़्यादा फर्क पड़ता नहीं है ग्लोबल मार्केट के ऊपर, लेकिन इंडियन यूज़र्स का दिल टूटता है, तो उस बारे में भी डिटेल में हम बात करेंगे। बहुत सारी मेहनत कराते हो तो उम्मीद करता हूँ video पसंद आएगी, कंटेंट अच्छा लगता है हमारा तो आखिरी में लाइक ज़रूर करके जाएंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ, आपने अभी तक सुना था Exchanges डिफ़ॉल्ट कर रहे हैं, और जब से हमने FTX जो कि one of the biggest exchange था डिफ़ॉल्ट किया, उसके बाद लोगों का विश्वास थोड़ा टूट गया, डगमगा गया कि Exchanges पे हमें पैसा नहीं रखना चाहिए। यहाँ पर Exchanges के अलावा अब कुछ नई चीज़ें निकल के आ रही हैं कि यहाँ पर जो cryptocurrency mining फर्म है, और कोई cryptocurrency mining फर्म मैं छोटी मोटी की बात नहीं कर रहा हूँ, वन ऑफ द बिगेस्ट बात करते हैं, और यूएसए के अंदर one of the biggest public limited company है जो bitcoin या cryptocurrency माइन करती थी, उसने दिवालिया घोषित कर दिया है। और यहाँ पर टेक्निकल एक टर्म होती है, आप भी सीख लीजिए ताकि आपको हमेशा के लिए याद रहे कि कभी कोई ऐसी टर्म बोलता है तो इसका मतलब क्या होता है। हमारे यहाँ दिवालिया का क्या भी कैसे भी होता है वो होता है, तो सब आप जो है एक फाइल करते हो कुछ भी, तो वहाँ पर उनके रूल के हिसाब से चैप्टर 11 बोला जाता है। चैप्टर 11 की बात करें तो यानी कि बात हो रही है बैंक्रप्सी की। तो bitcoin mining फर्म है Core साइंटिफिक, और ये पब्लिक लिमिटेड कंपनी है, यानी कि नैस्डैक पे वहाँ पे लिस्टेड है, उसका शेयर है जिसको आप ट्रेड कर सकते हो, बाय सेल कर सकते हो। तो उसने बैंक्रप्सी के लिए फाइल कर दिया है, और आप कह लीजिए ये भी जो है बेयर मार्केट की एक कंपनी भेंट चढ़ गया है, क्योंकि खर्चे नहीं निकल पाते हैं और जो इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए होता है, जो उन्होंने एसेट्स बनाए हैं या जो उनकी उधारी होगी, इन्वेस्टर का पैसा होगा, जब bitcoin mining अल्टीमेटली अगर mining करती है, bitcoin mining से निकल नहीं पा रहा है, तो उनके पास में क्या रास्ता रहा? अगर उनको कोई लोग पैसे नहीं देंगे या उनकी उधारी चढ़े जा रही है और वो पैसे नहीं निकल पा रहे हैं तो क्या करेंगे? तो अल्टीमेटली उन्हें यहाँ पे फाइल करना पड़ा बैंक्रप्सी के लिए।
अब इंपॉर्टेंट बात क्या है, यही कंपनी की बात करता हूँ, 2021 के अंदर इसकी वैल्यूएशन की बात करते हैं 4.3 बिलियन डॉलर की थी, और अभी की बात करते हैं आज की, तो 78 टू 40, 40 मिलियन डॉलर की यहाँ पे इसकी वैल्यूएशन कह रहे हैं कि अभी रह गई है, सिचुएशन ऐसी हो गई है। अब इसकी, इसका क्या, इस, ये हुआ क्यों, आपको ये समझना पड़ेगा। हम सबको पता है बेयर मार्केट चल रही है, bitcoin का प्राइस कहाँ सत्तर हज़ार डॉलर था एक साल के पहले और आज की डेट में पंद्रह सोलह सत्रह हज़ार डॉलर पे धक्के खा रहा है। इनको अप्रैल के अंदर मजबूरी के अंदर अपने ऑपरेशन या खर्चे चलाने के लिए, लोगों की उधारी देने के लिए, जो उन्होंने mining सेटअप लगाया हुआ है उसको चलाने के लिए लगभग आप कह लीजिए 9618 bitcoin जो उन्होंने माइन किए होंगे, जो वो होल्ड कर रहे होंगे, उनको उन्होंने बेच दिया। हर कोई देखो <clears throat> कई लोगों की मजबूरी हो जाती है, तो इनको अपना घर चलाना था, इनके पास में एक्स्ट्रा स्पेयर पैसे नहीं है। आपके पास में भी मैं यही आपको सीख चल देता हूँ, अगर आप अगर आप मान लीजिए खुद का खर्चा नहीं चला पा रहे हो तो आपको कभी भी आप स्पेयर पैसा रखना चाहिए। कोई भी फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट के अंदर अगर आप पैसे लगा रहे हो, घर के पैसे से नहीं करना चाहिए, उधारी लेके बिल्कुल नहीं करना चाहिए। अगर आपके पास स्पेयर पैसा है, पाँच दस परसेंट का रिस्क ले सकते हो और उससे आपको कोई फ़र्क ना पड़े, तो ही cryptocurrency और bitcoin के अंदर आपको investment करनी चाहिए। अब यहाँ पे इनकी उधारी चुकाने के लिए, इन्वेस्टर का पैसा देने के लिए, ऑपरेशन को मेंटेन करने के लिए 9600 जो है bitcoin उनके पास थे वो उन्होंने बेच दिए अप्रैल के अंदर। लेकिन कहानी अभी ख़त्म नहीं होती है। bitcoin की सिचुएशन हालत और ख़राब होती जा रही थी और आज की डेट में पंद्रह सोलह हज़ार डॉलर है। और ये कहा जाता है कि जो बिजली का खर्चा है ना, पूरे ऑपरेशन का कॉस्ट नहीं, बिजली का खर्चा तक भी निकल नहीं पा रहा है यहाँ पर cryptocurrency mining करके, bitcoin mining करके। और यहाँ पर bitcoin mining भी दो तरीके की होती है, प्रूफ ऑफ स्टेक जिसमें आपको कुछ ना कुछ अपने कॉइन्स लगाने पड़ते हैं, जैसे इथीरियम के अंदर बत्तीस इथीरियम स्टेक करोगे तो एज अ रिवॉर्ड मिलेगा माइन। और हम सबको पता है mining जो है ना एक बैकबोन की तरह काम करती है, crypto ब्लॉकचेन को मेंटेन करती है। bitcoin की मैं बात करता हूँ, अगर यहाँ पर mining नहीं होगी तो पूरा का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर ट्रांजैक्शन नहीं हो पाएंगी और खर्चा ना निकले तो कोई भी कब तक यहाँ सर्वाइव करने की कोशिश करेगा। और इसी की वजह से उन्होंने जो है बैंक्रप्सी के लिए फाइल किया। हालांकि वो mining कंटिन्यू करते रहेंगे, क्या चलता रहेगा उस बारे में क्या बात करनी, लेकिन हाँ इसका एक नेगेटिव इम्पैक्ट cryptocurrency market पे पड़ता है। थोड़ा सा मैं बता दूं bitcoin mining के बारे में भी, ताकि आपको थोड़ा सीखने को भी मिले एक्चुअल में क्या होता है। दो तरह की mining होती है, एक होता है प्रूफ ऑफ स्टेक पे, एक होता है प्रूफ ऑफ वर्क पे। प्रूफ ऑफ स्टेक में आप यहाँ पे लगा देते हो कुछ भी, जैसे कि इथीरियम की mining आज जो हो रही है आप यहाँ पर बत्तीस इथीरियम अगर आपके पास होंगे तो वहाँ स्टेक कर सकते हो और उससे आपको एज अ रिवॉर्ड मिलता है, यानी कि आप एक तरह से माइन कर रहे हो। तो एक होता है प्रूफ ऑफ वर्क, जिसके अंदर आपको मशीन्स लगानी पड़ती हैं और यहाँ पर bitcoin की माइनिंग प्रूफ ऑफ वर्क पे होती है। तो मशीन लगाते हो, बिजली खर्च करते हो और उसके बदले में आपको एज अ रिवॉर्ड ब्लॉक जब बनता है तो एज अ रिवॉर्ड आपको bitcoin मिलता है कुछ। तो इस ये चीज़ें सारी चल रही हैं। और ये क्यों किया जाता है? क्योंकि यहाँ पर एक तो बाय डिफ़ॉल्ट देखो दो चीज़ें हैं इसके अंदर, हर ब्लॉक पे जो है आपको एक रिवॉर्ड मिलता है, परसेंटेज हर ब्लॉक पे आपको bitcoin मिलता है। साथ के साथ में ट्रांजैक्शन जो मेंटेन होती हैं और उसकी जो फीस बनती है वो भी MINERS को दी जाती है और इसी वजह से वो पूरा का पूरा अपना mining करते हैं या ये ब्लॉकचेन को मेंटेन कर पा रहे हैं, रन करते हैं। ठीक है, तो आगे कोई पूछे तो ओवरऑल एक ओवरव्यू आपको मिल गया होगा कि bitcoin mining होती क्यों है और सारी चीज़ें क्यों हो रही हैं। इसका जो इम्पैक्ट पड़ रहा है bitcoin के ऊपर, वो कहीं ना कहीं जब Exchanges की बात होती थी, अब mining पे की बात हो रही है, खर्चा नहीं निकल पा रहा है, तो उसका एक इम्पैक्ट पड़ रहा है। और अगर bitcoin यहाँ से जल्दी रिकवरी नहीं करता है, बीस हज़ार डॉलर इक्कीस हज़ार डॉलर से ऊपर नहीं आता है, तो समझ लीजिए इस टाइम पे bitcoin की जो mining हो रही है वो लॉस के अंदर हो रही है और वो एक अच्छा सिग्नल नहीं है। और हम उम्मीद कर रहे हैं जल्दी ही आपको ये रिकवरी करते देख सकता है और पीछे के जो डाटा कहते हैं वो भी इसी तरफ इशारा करते हैं। अब bitcoin को लेके एक लेजेंडरी आपको पता होगा, एक ट्रेंड लाइन 2011, 12, 13 से देख रहे हो, एक लेजेंडरी लाइन यहाँ पे आती है कि bitcoin यहाँ पर एक हाई बनाता है, फिर लो बनाता है, फिर उस लाइन पे आता है, उस सपोर्ट पे आता है और वहाँ से रिकवरी कर जाता है। आपने ये चार्ट अक्सर देखा होगा, तो आपको मैं बता दूँ तो फिलहाल वही अगर लेजेंडरी लाइन की बात करते हैं, सपोर्ट की बात करते हैं, ट्रेंड लाइन की बात करते हैं, उसी के ऊपर है। यहाँ पर आपको शायद चार्ट थोड़ा छोटा है तो नहीं दिख रहा होगा, तो ये लेजेंडरी लाइन को या ये ट्रेंड लाइन को थोड़ा सा नीचे नीचे आ जाए तो घबराना नहीं होता है। एक विक बन सकती है मंथली या वीकली चार्ट के अंदर, लेकिन उससे घबराना नहीं है। और यहाँ पर हमने देखना है कि उसके ऊपर क्लोजिंग हो रही है कि नहीं, क्योंकि कई बार ऐसा देखा है कि वीकली या मंथली के अंदर उसके नीचे क्लोज होते हैं लेकिन रिकवरी कर जाती है। तो ये चीज़ों को आपने ऑब्जर्व करना है और इस हिसाब से देखना है। और यहाँ पर bitcoin अभी उसी ट्रेंड लाइन को सपोर्ट लगातार मिल रही है या उसी के आसपास जो है होवर कर रहा है, उसी के आसपास मैं यहाँ पे लगा हुआ है। तो यहाँ से उम्मीद की जा रही है कि आने वाले टाइम के अंदर यहाँ पे एक रिकवरी आपको देखने को मिल सकती है bitcoin के प्राइस के अंदर। तो ये एक सपोर्ट है इंपॉर्टेंट। अगर यहाँ पे एक आधा महीना रहता है, ऊपर नीचे होता है तो घबराना नहीं है। तो ये इसका मतलब ये नहीं होगा कि ट्रेंड लाइन को तोड़ के नीचे चला गया, क्योंकि पहले भी कई बार ऐसा हुआ है, नीचे आया लेकिन फिर वहाँ से रिकवरी कर गया। तो ये लेवल जो है ना आपका पंद्रह से सत्रह अट्ठारह हज़ार डॉलर के बीच में, ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट टेक्निकली भी यहाँ पे bitcoin को मिलती है।
bitcoin को लेके फटाफट से बात कर लेता हूँ, फिर मैं RBI Governor साहब की भी मैं बात करूँगा। यहाँ पे अभी जो चल रहा है 16,800 डॉलर पे चल रहा है और हमें यहाँ लगता है अभी फ़िलहाल सपोर्ट की बात करते हैं तो आज जो सपोर्ट है 16,500 डॉलर है और एक 16,000 डॉलर है और एक मिलती है लगभग 15,800। अगर मान लो कुछ ऊपर नीचे होता है तो यहाँ पे आ सकता है। अगर रेजिस्टेंस की बात करते हैं, कल भी हमने आपके साथ में शेयर किया था 17,000 से लेके 17,400 डॉलर इसके लिए एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन है। अगर इसके ऊपर जाता है तो हो सकता है ये 18,300 डॉलर को ट्राई करे। अब यहाँ पर bitcoin के बारे में मैंने बात, बात कर दी या क्या थोड़ा सा इम्पैक्ट पड़ रहा है इस बारे में भी आपको बता दिया। ट्रेंड लाइन पिछले 10-12 साल की क्या है वो भी आपको बता दी। अब यहाँ पर थोड़ा ऑफ ट्रैक है लेकिन ये बात भी आपको पता होनी चाहिए। इलॉन मस्क भाई साहब की बात करते हैं, हम सबको पता है वो जो कहते हैं ज़्यादातर वो चीज़ें हमने देखी है करते हुए। तो इलॉन मस्क की बात करते हैं तो यहाँ पे जो latest अपडेट निकल के आ रही है, इलॉन मस्क हम सबको पता है उन्होंने दो दिन पहले एक पोल कराया था ट्विटर के ऊपर, करोड़ों लोगों ने उसके ऊपर वहाँ पे जो है वोटिंग करी। लगभग अगर बात करता हूँ एक करोड़ पिछहत्तर लाख लोगों ने वहाँ पे वोटिंग करी और उसके अंदर उन्होंने बोला था कि क्या मुझे सीईओ जो है ट्विटर के हेड से इस्तीफा दे देना चाहिए, अगर वोट्स अगर फेवर में नहीं आएंगे तो मैं यहाँ से रिज़ाइन कर दूंगा। तो अभी आज की अगर उनकी ट्वीट देखते हैं तो उन्होंने बोला है मैं रिज़ाइन कर दूंगा जैसे मैंने बोला था, जब मुझे कोई ऐसा पागल इंसान मिल जाएगा जॉब करने के लिए जो इस चीज़ को संभाल सके, ठीक है। और उसके बाद मैं क्या करूंगा, मैं जो है सॉफ्टवेयर और सर्वर टीम होगी उसको मैनेज करूंगा। और हम सबको पता है इलॉन मस्क सॉफ्टवेयर को लेके, टेक्नोलॉजी को लेके बहुत ही एफिशिएंट है और बहुत तेज़ दिमाग के हैं। अब देखते हैं कब उनको सीईओ मिलेगा, लेकिन हाँ जब ऐसी चीज़ें होती हैं ऑफ ट्रैक, शायद उन्होंने भी उम्मीद नहीं करी होगी कि लोग ऐसे कहते हैं। और उसके बाद उन्होंने ये एक और ट्वीट आया, उन्होंने ये बात भी बोली कि सिर्फ ब्लू टिक वाले लोगों को मैं अलाउ करूंगा, हो सकता है कई बॉट्स हों जिन्होंने जानबूझ के ये किया हो और उसकी वजह से उनको नेगेटिव जो उन्होंने उम्मीद नहीं की थी वैसा रिजल्ट यहाँ पे देखने को मिला हो। चलो सिचुएशन जो भी हो, लेकिन हम चाहते हैं कि इलॉन मस्क ट्विटर के अंदर बने रहें और अपने लगातार ट्वीट करते रहें, cryptocurrency को लेके पॉजिटिव ट्वीट करते रहें, Doge coin को लेके। और जैसा कि हमें उम्मीद थी कि Doge coin के अंदर गिरावट थोड़ी देखने को मिल सकती है, अब ये रिजल्ट के बाद में आप देखोगे कि देखने को मिली। bitcoin फिर भी यहाँ मेंटेन करने की कोशिश कर रहा है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर दोस्तों इंडिया से रिलेटेड, और हमने जैसा कि कल आपके साथ में भी शेयर किया था कि हमारी जो फाइनेंस मिनिस्टर है उन्होंने भी बोला कि बैन करना इतना आसान नहीं है, इम्प्लीमेंट करना उसको, जैसा cryptocurrency का नेचर है, जब तक ग्लोबल सपोर्ट ना मिले या सब ये लोग इकट्ठे ना आए।
और उसके बाद में पार्लियामेंट के अंदर भी cryptocurrency से रिलेटेड जो है रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए थे, उसके बारे में हमने ऑलरेडी वीडियो बना दी थी। और यहाँ पर जो वहाँ के स्टेट मिनिस्टर हैं फाइनेंस मिनिस्ट्री के, उन्होंने भी, पंकज चौधरी जी, उन्होंने भी उनका रिप्लाई करा और उन्होंने क्या बात बोली उस बारे में ज़्यादा डिटेल में जा सकते हो। लेकिन अल्टीमेटली उनका भी यही कहना था, जिस हिसाब से नेचर है, जब तक ग्लोबल सपोर्ट नहीं मिलेगी बैन नहीं कर सकते, लेकिन हाँ ये रेगुलेटेड नहीं है। और Exchanges के बारे में बात बोली थी कि क्या क्या उनके केस Exchanges पे चल रहे हैं, तो उसके बारे में वो वीडियो देख लीजिएगा, आपको ओवरऑल डिटेल मिल जाएगी। लेकिन यहाँ पर हमारी RBI का शुरू से एक स्टैंड रहा है और 2018 में उन्होंने बैन लगा दिया था जो फाइनेंशियल जो भी उनके बैंक्स हैं, एनबीएफसी हैं, जिन जो उनके अंडर आते हैं, कि भैया फैसिलिटेट ना करें, यानी कि सर्विसेज ना दे जो भी cryptocurrency के अंदर ट्रेड कर रहे हैं। और आपने सुनने में मिला होगा, देखने को भी कई बार मिला होगा कि बैंक लोगों के अकाउंट फ्रीज कर रहे थे उस टाइम पर। अभी भी आर RBI की ये स्टेटमेंट आई थी रिसेंटली कि बैन कर देना चाहिए। अब वही चीज़ को जो RBI के गवर्नर हैं श्री शक्तिकांता दास, उन्होंने एक समिट के अंदर, अब वो summit BFSI business standard का जो समिट था उसके अंदर उनसे cryptocurrency के बारे में पूछा और दोबारे से उन्होंने एक दो इंपॉर्टेंट बात कही। थोड़ा सा अजीब लगता है जब RBI के गवर्नर ऐसी बात बोलते हैं। उनका ये कहना है कि जो अगला फाइनेंशियल क्राइसिस आएगा ना, वो cryptocurrency, जो प्राइवेट cryptocurrencies हैं, प्राइवेट cryptocurrencies से उनका मतलब यही है कि जो cryptocurrencies हैं, bitcoin, इथीरियम, ये जो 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 मार्केट के अंदर चल रही है, जो गवर्नमेंट के थ्रू नहीं इशू की गई है, तो उसकी वजह से अगला जो है फाइनेंशियल क्राइसिस या आप कह लीजिए आर्थिक मंदी या सिचुएशन आ सकती है। और उनका ये भी कहना है कि अभी भी वो ये मानते हैं कि cryptocurrency को यहाँ पर बैन कर देना चाहिए। बड़ा मुश्किल होता है चीज़ों को समझना, लेकिन अगर क्योंकि RBI का शुरू से एक स्टैंड रहा है कि यहाँ पर बैन कर देना चाहिए, लेकिन दुनिया की दूसरी कंट्रीज से अगर मैं कंपेयर करता हूँ तो हमें ये भी देखने की ज़रूरत है कि हम स्टैंड कहाँ करते हैं। India one of the leading cryptocurrency holders में से आती है, जो पहले डाटा बोलता था, लगभग करोड़ों लोग जो है इसके अंदर इन्वेस्टमेंट करके बैठे हुए हैं। और कहीं ना कहीं जब cryptocurrency के अंदर पैसा जाता है तो एक मेन स्ट्रीम या फाइनेंशियल सिस्टम में से पैसा निकल के cryptocurrency के अंदर आता है। और जो चीज़ म्यूचुअल फंड स्टॉक मार्केट में लगनी चाहिए थी वो cryptocurrency के अंदर लग रही है। और वो cryptocurrency किसके पास कहाँ है, दुनिया में कहाँ होल्ड करती है, तो कोई भी कंट्री होगी कहीं ना कहीं, या जो उनके कंसर्निंग पर्सन होंगे या रेगुलेटर्स होंगे, उनके लिए कंसर्न ज़रूरी है।
और वही चीज़ यहाँ दिखाते दिख रहे हैं वो, और हमें इनका भी एंगल समझना चाहिए। देखो, आप अपनी तरफ सही हो कि आपको लगता है कि cryptocurrency फ्यूचर है, सारी चीज़ें हैं, लेकिन अगर, अगर ये एंगल से देखते हो, कभी उनकी तरफ से देखते हो, तो आप समझ पाओगे कि बहुत सारे लोग जो 2022 के अंदर इन्वॉल्व हुए होंगे, 2021 पीक पे गए होंगे, और बहुत सारे मैनिपुलेटर्स की वजह से कहीं ना कहीं जब हमें ऐसे देखने को मिलता है, बहुत सारे स्कैम देखने को मिलते हैं, और हमारी गवर्नमेंट हो या ये फाइनेंशियल रेगुलेटर्स हो, RBI हो, वो ये भी नहीं चाहते कि लोगों का नुकसान हो। अगर उनके एंगल से देखते हो तो ये उनकी बात ठीक लगती है, लेकिन हमारे एंगल से देखते हो तो हमें लगता है अगर यहाँ पर थोड़े स्ट्रिक्ट एक्शन लिए जा सकें या थोड़ा सा एक स्टैंडर्ड रेगुलेशन लेके आए जा सकें ताकि कोई गलत काम ना कर पाए, तो एक, एक अपॉर्चुनिटी की तरह भी bitcoin और cryptocurrency हो सकती है। एक आप समझ लीजिए वेब थ्री की बात करते हैं, ब्लॉकचेन की बात करते हैं, दुनिया बात कर रही है, फ्यूचर उसका ब्राइट कहते हैं, दुनिया अडॉप्ट कर रही है, तो हम कुछ ऐसे मैकेनिज्म नहीं बना सकते कि फालतू के लोग इसके अंदर इन्वॉल्व ना कर सकें, या कुछ लिमिटेड ही चीज़ें दे दें कि हम भैया इतने कॉइन्स में आप ट्रेड कर सकते हो, कोई हार्म नहीं होगा। इससे कहीं ना कहीं रेवेन्यू भी बढ़ेगा और कहीं ना कहीं लोगों के अंदर कॉन्फिडेंस भी आएगा। ये हमारा मानना है। लेकिन ऐसे टॉम डिक हैरी किसी भी कॉइन के अंदर लगाना या किसी भी कॉइन में अपना लेके किसी के कहने पे लगा देना, ये भी कोई अच्छी बात नहीं है। इसके लिए भी आप सबको समझना चाहिए। और मेहनत का पैसा है, सही जगह लगे, सही तरीके से लगे, वो आपको भी देखना चाहिए। और हमारा हर बार की तरह काम यही था कि हम आपके साथ में कंटेंट शेयर करें, जो इन्फॉर्मेशन आ रही है वो शेयर करें, और हमने यहाँ पर वही कोशिश की। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आ, आ, आई होगी, कंटेंट अच्छा लगा होगा। और RBI के जो गवर्नर हैं उनके ऊपर आपका क्या कहना है या ओवरऑल cryptocurrency का फ्यूचर क्या लगता है, क्या कहना है, हमें ज़रूर बताइएगा। हम उसका भी कमेंट के अंदर आपका देखेंगे और रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। उम्मीद करता हूँ कंटेंट अच्छा लगा होगा, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाएंगे, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके जाएंगे और हमारा मोटिवेशन भी बनाए रखिए, फैमिली का हिस्सा बनिए। ट्विटर Telegram को फॉलो कर लीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसी से हमें फॉलो कीजिएगा। बहुत सारे स्कैमर हमारे नाम से स्कैम करने की कोशिश कर रहे हैं, तो उससे आप बच पाओगे। अभी के लिए विदा लेता हूँ, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपको दोस्त पंकज, थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।